Welcome to Vidyalay Study Point. आज का ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज की इस वीडियो के अंदर हम हिंदी इलेक्टिव का जो आपका CBSE का सिलेबस है वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आप सभी को पता होगा प्री बोर्ड की जो है आपकी डेट शीट आ चुकी है और जल्दी आपके प्री बोर्ड स्टार्ट हो जाएंगे। एंड काफ़ी ज़्यादा बच्चे जो है ऐसे होते हैं जिनको अभी तक अपना सिलेबस ही नहीं पता है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम हिंदी इलेक्टिव का ऐसे ही और सब्जेक्ट के आपके करवाए गए और जो बच गए वो जल्दी आपको करवा दिए जाएंगे। तो उसका सिलेबस आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी ज़्यादा बच्चे ऐसे होते हैं जो एग्ज़ाम टाइम से एक दो दिन पहले आके कमेंट करते कि कल हमारा पेपर है, आज हम सिलेबस देख रहे हैं। आप सभी को पहले ही सिलेबस पता चल जाए ताकि आप एग्ज़ाम्स में आ, अच्छा स्कोर कर पाए, आपको पता हो कि आपका सिलेबस क्या है, पढ़ना क्या आपको। तो वो आज ही इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। प्री बोर्ड का एग्ज़ाम जो है यहाँ पे फरवरी मार्च लिखा गया है, बट ये फरवरी मार्च ना होकर यहाँ से आपका जो है दिसंबर हो जाएगा, ठीक है। दिसंबर, दिसंबर में होता है, तो ये फरवरी मार्च लिखा गया, इसके लिए माफ़ करना। चलिए आगे बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। एंड अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, कृष्णा साहनी जीरो एट करके ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। वीएसपी क्लास जो है इलेवंथ, ऐसे ही ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी ग्रुप है, आप वहाँ ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं, इलेवंथ में, तो इन सभी के हमने टेलीग्राम पर ग्रुप बनाए हुए हैं, तो वहाँ आप ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स रहती है वो हम वहाँ प्रोवाइड करवाते रहते हैं। चलिए एक बार हम सिलेबस की तरफ आए तो आप सभी को पता होगा हिंदी के अंदर आपकी तीन बुक्स होती है। एक तो बुक है आपकी अंतरा, दूसरा है अंतराल एंड तीसरा आपका अभिव्यक्ति और माध्यम रहती है। काफ़ी ज़्यादा बच्चों को अभिव्यक्ति माध्यम की बुक ही नहीं पता रहती कि ये भी हमारी बुक है, ठीक है। तो अंतराल ये आपका भाग दो दो है, ठीक है, याद रखना है भाग दो। जब ट्वेल्थ में आते हैं तो भाग दो हो जाता है, इलेवंथ के अंदर ये भाग वन रहता है। तो अंतरा भाग दो, अंतराल भाग दो और अभिव्यक्ति और माध्यम, इसका आज की इस वीडियो के अंदर हम सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। चलिए सब एक एक करके हम सिलेबस डिस्कस करेंगे कि किस सब्जेक्ट, किस बुक के अंदर कितने चैप्टर्स आपसे पूछे जा रहे हैं। एंड वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट्स है। क्लास ट्वेल्थ के एक बोर्ड एग्जाम से पहले अगर आप ये सैम्पल पेपर परचेज करते हैं तो आपके लिए बहुत ही ये फ़ायदेमंद साबित होगा, आपकी इन्वेस्टमेंट बहुत काम आएगी आपके आगे। अगर हम देखें ये आपके सैम्पल पेपर है ओसवाल की तरफ से, ऐसे ही आप यहाँ पे इको सब्जेक्ट का देख रहे हैं, ऐसे ही आप इंग्लिश कोर का देख रहे हैं। इसके अलावा भी और सब्जेक्ट के आप सैम्पल पेपर यहाँ से परचेज कर सकते हैं जो कि अभी जो है डिस्काउंटेड रेट पे आपको मिल रहा है। तो आप यहाँ पर आ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप जाके इसे परचेज कर सकते हैं। अगर आप अपने एग्जाम्स के अंदर जो है बोर्ड एग्जाम फाइनल जो होने वाला है उसकी अगर आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, एग्ज़ाम आपका जो 2024-25 रहने वाला है उसकी आप तैयारी कर रहे हैं BOARD एग्ज़ाम की, तो आप इन सैंपल पेपर की मदद से आप जो है वहाँ पे 90%, ठीक है, 95% जो है ला सकते हैं अपने एग्ज़ाम्स के अंदर, अगर आप इन सैंपल पेपर को करते हैं तो। क्योंकि ये सैंपल पेपर आपको मदद करेंगे। इसके अंदर ऐसा ही नहीं है कि आ, सिर्फ इसी साल के क्वेश्चंस होंगे। सैंपल पेपर का मतलब है कि आने वाले जो क्वेश्चंस है क्या-क्या क्वेश्चंस आ सकते हैं, ऐसे ये सैंपल पेपर होंगे। इसके अंदर कई सारे पेपर होंगे आपके प्रैक्टिस के लिए। आप यहाँ से जाकर जो है अपनी तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, ठीक है। ये न्यू सिलेबस जो है आपका उसके ऊपर बेस्ड होगा, तो आप नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इको का देख रहे हैं आप, इंग्लिश कोर का देख रहे हैं, ऐसे आपको अभी हम हिंदी का सिलेबस डिस्कस करें तो हिंदी का भी आपको मिल जाएगा। तो मैं लिंक, लिंक नीचे दे दूंगा, वहाँ से आप उसे ज़रूर परचेज करें, ठीक है। आपके एग्जाम्स में बहुत अच्छे नंबर आएंगे अगर आप इन सैंपल पेपर को करते हैं तो। ये ये चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें इसके अंदर होगी, जैसे board sample question paper fully solve होगा, अनसोल्व पेपर फॉर प्रैक्टिस होगा, 2024 BOARD पेपर विद सॉल्यूशन होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें रहेंगी, आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए आगे हम पढ़ते हैं सिलेबस की तरफ। एंड सिलेबस हम डिस्कस कर रहे थे, इसके अंदर अगर हम देखें सिलेबस में तो जो पहली बुक है अंतरा, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं। अंतरा के अंदर अगर हम चैप्टर्स देखें तो यहाँ पे आपको जो ये सिलेबस दिख रहा होगा अंतरा का, ये न्यू बुक को हमने लिया है। न्यू बुक का मतलब है कि कुछ चैप्टर्स पहले डिलीट हो गए थे, वो चैप्टर्स आपको दिखेंगे नहीं। अगर आपके पास पुरानी बुक है तो मैं आपको एंड में दिखा दूंगा कि क्या-क्या चीज़ें आपकी डिलीट हुई है, ठीक है। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं जयशंकर प्रसाद जी के जो दो कविताएं हैं, जैसे देवसेना का गीत, कार्नेलिया का गीत, ये आपसे पूछा जाएगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जो है सरोज स्मृति हो गया। सच्चिदानंद सिन्हा जो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आयज्ञ जी का जो है यह है दीप अकेला, ठीक है, मैंने देखा एक बूंद। केदारनाथ सिंह का जो है बनारस हो गया और दिशा हो गया। रघुवीर सहाय जी का वसंत आया और तोड़ो हो गया। ये सभी आप देखेंगे तो ये आधुनिक है। आधुनिक का मतलब है कि ये ज़्यादा पुराने कवि जो है, जो है कविताकार नहीं है, ठीक है। आगे अगर हम देखें तो इसमें आपको प्राचीन मिलेंगे। प्राचीन के अंदर आपका जो है तुलसीदास जी आ जाते हैं, मलिक मोहम्मद जायसी जी, विद्यापति और घनानंद। इसकी ये कविता आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये ये चैप्टर्स होंगे, यानी कविता वाला पार्ट ये वाला होगा आपका, जिससे पूछे जाएगा, ठीक है। I hope कि आप समझ गए होंगे। ये आपका अंतरा भाग जो दो है ये हो जाता है ख़त्म। फिर इसके बाद आता है आ, अंतरा भाग दो का ही अभी आपने कविता वाला पार्ट देखा था, अब ये है गद्य खंड, यानी आप इसे कहानी वाला पार्ट कह सकते हैं, ठीक है, जिसमें स्टोरी होती है एक तरह से।
तो ये चैप्टर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपके टोटल जो है आठ चैप्टर है जो कि आपसे पूछे जाएंगे BOARD एग्जाम के अंदर। यहाँ पे आप चैप्टर्स के नेम देख सकते हैं, ठीक है। मैं पढ़ के आपको बता के टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, आप सिलेबस देख रहे हैं जिसके अंदर आप इसे देख सकते हैं कि ये चैप्टर्स आपसे पूछे जाने वाले हैं। ये हो गया आपका गद्य खंड। फिर इसके बाद आता है आपका जो है अंतराल भाग दो। इसके अंदर आप देखेंगे तो ये तीन चैप्टर आपके BOARD एग्जाम्स के अंदर पूछे जाएंगे। मैं एक बार आपको फिर से कह रहा हूँ, अगर आपके पास पुरानी किताब है तो आपके चैप्टर्स ज़्यादा दिखा रहे होंगे, तो वो जो चैप्टर्स अगर इसके अलावा दिखाई दे रहे हैं वो समझ लेना कि डिलीट है, ठीक है। बाकी मैं आपको एंड में दिखा दूंगा कि क्या-क्या डिलीट है, ठीक है। अंतराल भाग दो से जो आपको पढ़ना है सूरदास की झोपड़ी, बिस्कोहर की माटी और अपना मालवा खाओ उजाड़ू सभ्यता में, ठीक है। चलिए अब आता है आपका थर्ड बुक, और ये थर्ड बुक जो है ना क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए सेम रहती है। इसके अंदर आप देखेंगे जैसे इकाई वन है जनसंचार और माध्यम, इसमें देखेंगे तो इलेवेंथ के लिए भी लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे ट्वेल्थ के लिए भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, जो भी चैप्टर्स है ना उसको डिवाइड किया गया है। जैसे कि पहले दो चैप्टर देखेंगे इलेवेंथ के लिए, तो ये ट्वेल्थ के लिए नहीं होंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख ले कट लगा हुआ है तो ये आपके लिए नहीं है। ये थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ जो चैप्टर है आपका ये आपसे पूछा जाएगा फाइनल के अंदर। एंड आगे की तरफ आए हम तो छठा, एक मिनट, छठा, सातवां और आठवां जो चैप्टर रहेगा आपका, ठीक है, ये आपसे पूछा जाएगा। जैसे छठा, सातवां और आठवां, ये तीन चैप्टर है जो आ, क्लास ट्वेल्थ में फाइनल एग्जाम्स में आपसे पूछे जाएंगे। एंड नौवां दसवां आपसे नहीं पूछा जाएगा, यहाँ आप देख सकते हैं। चलिए आगे की तरफ आए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे ही आपके कट है, ये आपके सिलेबस में नहीं है। तो आपके टोटल जो चैप्टर सारे आप यहाँ पे देख सकते हैं अभिव्यक्ति माध्यम के, आ, आपका जो है छठा, सातवां, आठवां, और यहाँ पे जो आपका था वो था तीसरा, चौथा, पांचवा। तो ये आपके सिलेबस में है इस बुक के अंदर। एंड यहाँ पे आपका पूरा जो है सिलेबस कंप्लीट हो जाता है। बाकी मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ कि कौन-कौन सी चीज़ें आपकी डिलीट है जो आपको नहीं पढ़ना है। जैसे कि आप देखेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का जो है गीत गाने दो मुझे, ये पहले था, हुआ करता था, लेकिन अब ये डिलीट हो चुका है, तो इसे आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। अगर आपकी बुक के अंदर ये चैप्टर्स आपको दिखाई दे रहे हैं तो समझ लेना आप उस पर कट लगा दे, ये अंतराल भाग दो का है, ठीक है। तो आप उस पर कट लगा देना कि आपको ये नहीं पढ़ना है, फाइनल एग्जाम्स के अंदर इससे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। आप देखेंगे तो ये आपको दिखे नहीं होंगे जो मैंने अभी आपको बुक दिखाया उसके अंदर, क्योंकि वो न्यू एनसीईआरटी थी जिसके अंदर जो है आ, कटे हुए जो सिलेबस है वो नहीं दिखाया गया। आपके पास पुरानी बुक हो तो उसके अंदर ये हो सकता है। एंड यहाँ पे अभिव्यक्ति माध्यम का आप देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे सिलेबस अलग से भी बता दिया गया है एंड किस किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, ठीक है। आपका तीसरा, चौथा, पांचवा चैप्टर था, छठा, सातवां और आठवां चैप्टर।
तो ये आपका सिलेबस जो है ख़त्म हो जाता है। आई होप कि आपको हिंदी इलेक्टिव का सिलेबस अच्छे से समझ आ गया होगा, कौन-कौन से चैप्टर आपसे पूछे जाने वाले हैं बोर्ड एग्जाम्स के लिए, ठीक है। बाकी हम प्री बोर्ड का सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं, ये प्री बोर्ड का ही सिलेबस सेम रहेगा आपका बोर्ड के लिए भी, ठीक है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। बाकी यही था आज का सिलेबस का वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड कमेंट करके बताइए अपने डाउट्स। एंड मैंने आपको अपनी इंस्टाग्राम आईडी बताई दी है, अगर आपका कोई भी डाउट रहता है सिलेबस के रिगार्डिंग या कोई और, तो आप मुझसे वहाँ पे पूछ सकते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बॉक्स दिखेगा, जहाँ सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है एंड बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या, जब भी हम आपके लिए कोई नई वीडियो लेकर आएंगे तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाया करेगा, ठीक है। बाकी चलिए मिलता हूं आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।